नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy A21s के fingerprint and face lock setting के बारे में। बेसिकली इस वीडियो में लॉक स्क्रीन सेटअप हम आप लोग इस वीडियो में बताने वाले हैं। और अभी आप लोगों को कुछ दिन तक हमारे यूट्यूब चैनल में Samsung A21s की ए टू जेड वीडियोस हम प्रोवाइड कर देंगे। सो आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग सेटिंग ओपन करिए और हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलता है लॉक स्क्रीन का, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे इस टाइप का सेटअप हमें देखने को मिलता है। फर्स्ट वाला जो ऑप्शन रहता है स्क्रीन लॉक टाइप, इस पर क्लिक कर देना है हमें। फर्स्ट टाइम अगर इंटर करते हैं अपना पासकोड क्रिएट कर दीजिएगा, क्योंकि जो पासकोड आप लोग क्रिएट करते हैं उसको आप लोग को बहुत जगह ये वो काम करता है, मतलब कि स्क्रीन अनलॉक करने काम तो करता ही है, साथ ही साथ जब भी आप लोग इस सेटिंग में आएंगे यहाँ पे भी आप लोग को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप लोग अपना पासवर्ड डाल दीजिएगा। यहाँ पे आप लोग की जो है सेटिंग ओपन हो जाती है लॉक की स्क्रीन से रिलेटेड। यहाँ पे आप लोग फेस लॉक डाल सकते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक वगैरह डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने ऑलरेडी यहाँ पे जो है फिंगरप्रिंट लॉक अपने फ़ोन में अटैच कर दिया है। बट अगर आप लोग को फिंगरप्रिंट या फिर फेस लॉक अटैच करना है तो आप लोग को सिंपली से नीचे आना है और लास्ट में हमें ऑप्शन मिलता है लुकिंग फॉर समथिंग एलाइस, तो यहाँ पे आप लोग क्लिक करना है। यहाँ पे फेस रिकॉग्नाइजेशन का ऑप्शन मिलता है और फिंगरप्रिंट का ऑप्शन मिलता है। आप लोग को मैं सबसे पहले फिंगरप्रिंट यहाँ पे ऐड करके दिखा देता हूँ। पासवर्ड आप लोग अपना डाल दीजिएगा। यहाँ पे लगभग मैंने चार अपना फिंगर ऐड करके रख लिया है। और आप लोग को सिंपली करना क्या है पड़ेगा, एडिट फिंगरप्रिंट्स पे क्लिक करना है और अपना फिंगरप्रिंट ऐड करने के बाद आप लोग को फिंगरप्रिंट अनलॉक पे क्लिक कर देना है। फिर आप लोग का फिंगरप्रिंट ये जो रहेगा लॉक स्क्रीन में आ जाता है। अगर आप लोग को फेस लॉक में करना है तो आप लोग को सिंपली फेस लॉक पे क्लिक करना है और यहाँ पे भी आप लोग का अपना फेस इनरोल कर देना है और आप लोग इसको भी लॉक स्क्रीन में लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। जय माता दी।